नमस्कार, स्वागत है आपका ABP Ganga में। मैं हूं अवधेश आपके साथ। शाम के पांच बजे हैं, तो आज की पांच बड़ी खबरें सबसे पहले आपको दिखाते हैं। इन पांच तस्वीरों को देखिए सबसे पहले, और इनमें बात होगी सीएम योगी की, जिन्होंने कोरोना काल में भी किसानों की खूब मदद की है और उन्हें तय वक्त पर भुगतान करवाया। इसके अलावा दूसरी जो तस्वीर है आज की बड़ी, वो ये कि उनहत्तर हजार शिक्षकों की फाइनल लिस्ट जारी हो चुकी है, उन्हें जिलों का आवंटन हो चुका है, लिहाजा अब इनकी काउंसलिंग होगी, फिर ज्वाइनिंग हो जाएगी। इसके अलावा आपको बताएंगे कि दो साल में राम मंदिर बनना लगभग तय हो गया है। हालांकि इन दो सालों में मंदिर का जो प्रथम तल है वो पूरा हो पाएगा। इसको लेकर महंत नृत्य गोपाल दास से रामविलास वेदांती ने मुलाकात की और जो उसके आगे की तस्वीर है वो प्रतापगढ़ की है। दिल दहला देने वाली वारदात सामने आई। यहां पर एक युवक को जिंदा जला दिया गया, जिसके बाद पुलिस ने एक्शन लेते हुए पांच आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। और आखिरी और जरूरी खबर ये कि दिल्ली नोएडा और दिल्ली गाजियाबाद बॉर्डर सील है, लिहाजा जाम की समस्या को लेकर लोग लगातार जूझ रहे हैं, परेशान हैं। तो जो पांच खबरें आपको हमने दिखाई सिलसिलेवार तरीके से आपको बताएंगे उसके बारे में। उससे पहले एक बड़ी खबर आपको बताते हैं। दिल्ली भाजपा के अध्यक्ष मनोज तिवारी की छुट्टी हो गई है। उन्हें अध्यक्ष, जो प्रदेश अध्यक्ष पद था, उसे हटाया गया है और आदेश गुप्ता दिल्ली भाजपा के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। नॉर्थ एमसीडी के मेयर भी आदेश गुप्ता रह चुके हैं। मनोज तिवारी को हटाने की वजह फिलहाल साफ नहीं है कि क्यों उन्हें हटाया गया है। तो संगठनात्मक स्तर पर एक बड़ा फैसला दिल्ली बीजेपी में लिया गया और मनोज तिवारी को अध्यक्ष पद से आज हटाया गया है। और इस बड़ी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए रुख करेंगे दिल्ली से संवाददाता अविनाश तिवारी का। अविनाश, जिस तरीके से आज एक सबसे बड़ा फेरबदल संगठन के स्तर पर दिल्ली में हुआ, नए जो अध्यक्ष हैं उनका बैकग्राउंड क्या है और जो वर्तमान अध्यक्ष रहे मनोज तिवारी, उनको हटाने के पीछे क्या वजहें सामने आ पा रही हैं?
देखिए अवधेश, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जैसा कि आपने कहा कि मनोज तिवारी को हटा दिया गया, चूंकि भारतीय जनता पार्टी में कोई भी प्रदेश अध्यक्ष या राष्ट्रीय अध्यक्ष बनता है तो उसका तीन साल का कार्यकाल रहता है। वो तीन तीन साल करके दो कार्यकाल के लिए प्रदेश अध्यक्ष या राष्ट्रीय अध्यक्ष रह सकता है।
जी।
अगर बात करें मनोज तिवारी की तो उनको तीन साल छः महीने हो चुके, चूंकि तीन साल काफ़ी पहले पूरे हो चुके थे, यानी छः महीने पहले ही पूरे हो चुके थे, लेकिन उस वक्त दिल्ली में विधानसभा चुनाव होने थे और विधानसभा चुनाव होने की वजह से ही प्रदेश अध्यक्ष नहीं बदला गया था और ऐसे मनोज तिवारी के नेतृत्व में दिल्ली विधानसभा चुनाव लड़ा गया और जो नतीजे आए उसके बाद मनोज तिवारी ने भी नैतिकता के आधार पर इस्तीफा देने की बात कही थी, लेकिन चूंकि उनका कार्यकाल पहले ही पूरा हो गया था और विधानसभा चुनाव में अनुकूल परिणाम नहीं आए थे, इसलिए उनको हटाया जाना तय था। चूंकि उन्होंने भी इस्तीफे की पेशकश कर दी थी, उनका कार्यकाल भी पूरा हो गया था, इसलिए उनको हटाया गया। ये एक महज औपचारिकता आप कह सकते हैं, क्योंकि उनका कार्यकाल भी पूरा हो गया था और जो पार्टी चाहती थी उनसे, यानी कि जो स्टार चेहरा थे और पूर्वांचल के एक बड़ा चेहरा थे और भोजपुरी के काफ़ी माने जाने अभिनेता है, तो वो उस तरीके से विधानसभा चुनाव में खरे नहीं उतरे और मात्र आठ सीटें ही भारतीय जनता पार्टी जीत सकी। इसलिए दिल्ली भारतीय जनता पार्टी की जो इकाई है वो पहले से इस पर मंथन कर रही थी नए प्रदेश अध्यक्ष के नाम को लेकर, और बीच में कोरोना आ गया, इस वजह से इस तमाम सारे मंथन पर रोक लग गई थी।
जी।
लेकिन जैसे स्थिति सामान्य हुई, आदेश गुप्ता को नया प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया। अगर बात करें आदेश गुप्ता की तो इनका बैकग्राउंड भी Uttar Pradesh से है। अगर बात करें तो ये कानपुर से इन्होंने अपनी पढ़ाई की है, स्नातक की, और उसके बाद फिर ये दिल्ली आए, दिल्ली में इन्होंने व्यापार शुरू किया, उसके बाद फिर राजनीति में भी सक्रिय हुए।
बिल्कुल, और आदेश गुप्ता का जो विस्तार से बैकग्राउंड है वो भी हम दर्शकों को बताएंगे। शुक्रिया अविनाश जानकारी और अपडेट्स को देने के लिए। और जैसा कि अविनाश बता रहे थे, बैकग्राउंड की बात जो कर रहे थे, हम बताते हैं कि आदेश गुप्ता का आखिर क्या बैकग्राउंड है और जो दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष बनने का सफर है वो आखिर क्या रहा है। तो आपको हम ग्राफिक्स के जरिए समझाते हैं कि आदेश गुप्ता का बैकग्राउंड क्या रहा है। मूल रूप से वो कन्नौज के रहने वाले हैं और एमसीडी में भी उन्होंने भूमिका निभाई है, जिम्मेदारी निभाई है। आदेश गुप्ता का यूपी कनेक्शन क्या है ये आप समझिए। कन्नौज के रहने वाले हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे में बीएससी की पढ़ाई उन्होंने पूरी की और राजनीति की तरफ धीरे धीरे वो बढ़े। कानपुर विश्वविद्यालय से उन्होंने बीएससी की पढ़ाई की थी। तो कन्नौज के मूल निवासी हैं, कानपुर से उन्होंने पढ़ाई की। रोजगार के सिलसिले में उन्नीस सौ पंचानवे में उन्होंने राजधानी देश की दिल्ली का रुख किया और शुरू में ट्यूशन करके उन्होंने गुजारा किया। और अब देखिए दो तस्वीर, पहली मनोज तिवारी की जो कि अब पूर्व अध्यक्ष हो चुके हैं, जबकि दूसरी तस्वीर हम आपको आदेश गुप्ता की दिखा रहे हैं जो दिल्ली बीजेपी के नए प्रदेश अध्यक्ष हैं। तो कन्नौज से कानपुर, कानपुर से दिल्ली और अब दिल्ली भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष वो बन गए हैं।
तो दिल्ली ने बीजेपी में संगठनात्मक स्तर पर बदलाव किया है और मनोज तिवारी जो कि बीते तीन साल छह महीने से दिल्ली प्रदेश अध्यक्ष का पद संभाल रहे थे, उनको हटाकर नए अध्यक्ष को कमान सौंप दी है। और अब बात करते हैं अहम खबर की। सीएम योगी ने टीम इलेवन के साथ समीक्षा बैठक की, जिसमें आज किसानों को किए जा रहे भुगतान को लेकर समीक्षा की गई। इस संकट के बीच योगी सरकार ने गेहूँ किसानों को 3,890 करोड़ का भुगतान किया है। लॉकडाउन के बीच ही फसल खरीद से किसानों को राहत मिली। आपको बता दें कि लॉकडाउन के बावजूद भी योगी सरकार ने इस सत्र में गन्ना किसानों को 20,000 करोड़ का भुगतान किया, जिसे सीधे खातों में भेजा गया। और इस बार UP में रिकॉर्ड तोड़ चीनी उत्पादन हुआ है, जिसके बाद चीनी उत्पादन में UP देश का पहला राज्य बन गया है। तो योगी सरकार ने लॉकडाउन के दौर में किसानों की जेब भरी है, एक बड़ी रकम का भुगतान किसानों को कर दिया गया है। तो टीम इलेवन की बैठक आज किसानों पर ही फोकस रही। गेहूँ किसानों को 3,890 करोड़ का भुगतान हुआ है और इन्हीं भुगतान की समीक्षा मुख्यमंत्री ने की। गन्ना किसानों को भी 20,000 करोड़ का भुगतान हुआ। इसके साथ ही साथ रिकॉर्ड उत्पादन चीनी का हुआ है और चीनी उत्पादन के मामले में देश का नंबर वन राज्य Uttar Pradesh बन गया है। और रुख करते हैं लखनऊ का। अनुभव शुक्ला हमारे साथ जुड़ गए। अनुभव, टीम इलेवन की जो बैठक हुई, किसानों पर पूरा फोकस थी आज की बैठक, क्या-क्या महत्वपूर्ण बातें हुई हैं और क्या आगे भी कुछ राहत Uttar Pradesh के किसानों को मिल सकती है?
देखिए अवधेश, बिल्कुल टीम 11 की जब मीटिंग होती है तो मुख्यमंत्री रिव्यू करते हैं और हर एक दिन हम कहें तो कोई ना कोई दिशा निर्देश जरूर जारी करते हैं। आज किसानों की जो स्थिति है, खासतौर से जिस तरीके से सरकार ने इस पूरे लॉकडाउन में किसानों तक जो पैसा है वो मुहैया कराने का काम किया, उसको लेकर समीक्षा की।
जी।
और सबसे महत्वपूर्ण बात यह है, जब पूरे देश में लॉकडाउन था उस समय Uttar Pradesh में अप्रैल के दूसरे हफ्ते से गेहूं खरीद शुरू हो गई थी गेहूं केंद्रों पर, और ये 3,800 करोड़ से ज़्यादा का भुगतान उनको किया गया। 3.477 लाख मीट्रिक टन गेहूं जो है सरकार ने खरीदा है इस पूरे लॉकडाउन के दौरान। तो ये सोचिए, एक बड़ा हम कहें तो अचीवमेंट है सरकार का, क्योंकि जब लॉकडाउन था उस दौरान किसान भी परेशान था, लेकिन उस दौरान सरकार जो है वो कहीं ना कहीं एक संकट हरण की भूमिका में आई और गेहूँ खरीद का काम शुरू किया। दूसरी जो बात आप कह रहे हैं चीनी उत्पादन का, देखिए 20,000 करोड़ का भुगतान किया है इस अभी तक और लॉकडाउन में ये भुगतान किया है। एक काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ ये है, 119 जो चीनी मिली है सभी को चलाया, लॉकडाउन के दौरान किसी को बंद नहीं रखा गया। और 11,500 लाख कुंटल चीनी की पेराई हुई है, गन्ने की पेराई हुई है, तो ये एक बड़ा अचीवमेंट है। इतना ही नहीं, दो लाख करोड़, दो करोड़ से ज़्यादा जो किसान हैं उनके खाते में दो दो हजार रुपए की दो दो बार किस्तें भी भेजी गई जो केंद्र सरकार की तरफ से, और आठ हजार आठ सौ सत्तासी मीट्रिक टन जो है वो चने की भी खरीद की है।
जी
तो लगातार किसानों की जेब भरने का काम सरकार ने किया है।
बिल्कुल, और यही वजह रही कि एक मापदंड बना है अनुभव कि जिस दौर में आर्थिक संकट का सामना अन्य प्रदेशों में किसान कर रहे हैं उसमें जेब भी भरी गई और उसकी समीक्षा भी चल रही है।
किसानों की जो समस्या थी लॉकडाउन के दौरान, उसका समाधान।
शुक्रिया आपका जानकारी और अपडेट्स को देने के लिए। और अब बात UP में उनहत्तर हजार सहायक अध्यापकों के चयन की करते हैं। उनहत्तर हजार शिक्षकों की फाइनल लिस्ट जारी हो चुकी है। बेसिक शिक्षा परिषद की ओर से लिस्ट को वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है। यह लिस्ट जिलेवार आवंटित की गई। इन सभी चयनित अभ्यर्थियों को काउंसलिंग के बाद नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। काउंसलिंग के लिए 3 जून से 6 जून 2020 का समय निर्धारित किया गया। कुल मिलाकर 6 जून तक UP के सरकारी स्कूलों को उनहत्तर हजार नए शिक्षक मिल जाएंगे। तो एक लंबी लड़ाई चली, लंबी जंग चली, एक डेढ़ साल से ज्यादा का वक्त बीता और अब इन सब के बीच अब जब रास्ता साफ हो गया है भर्ती का तो लिस्ट भी फाइनल सूची जारी हो चुकी है और 3 से 6 जून के बीच जो जिले हैं वो अलॉट कर दिए जाएंगे और Uttar Pradesh को उनहत्तर हजार जो शिक्षक हैं वो मिलने जा रहे हैं। और इसे भी राज्य सरकार एक उपलब्धि के तौर पर पेश कर रही है कि जिस दौर में लोगों की नौकरियां जा रही हैं उस दौर में हम उनहत्तर हजार लोगों को नौकरी दे रहे हैं। तो उनहत्तर हजार शिक्षकों की फाइनल लिस्ट जारी हो गई है और वेबसाइट पर इस चयन की लिस्ट को जारी कर दिया गया है। जो जिलों का अलॉटमेंट है वो भी शुरू हो चुका है। 3 से 6 जून के बीच प्रदेश के सभी जिलों को शिक्षक मिल जाएंगे। तो काउंसलिंग का दौर अब शुरू होगा। पहली काउंसलिंग होगी, फिर उसके बाद ज्वाइनिंग होगी और जिस तरीके से निराशा का दौर इन सब के बीच चल रहा है लॉकडाउन में, उस दौर में उनहत्तर हजार शिक्षकों की भर्ती की जो पूरी प्रक्रिया है वो अब अपने आखिरी चरण में है। और इसे ABP Ganga से बात करते हुए बेसिक शिक्षा, शिक्षा मंत्री सतीश द्विवेदी ने बताया भी कि ये हमारी उपलब्धि है कि जिस दौर में लोगों के सामने रोजगार का संकट है उस दौर में हम उनहत्तर हजार शिक्षकों की नियुक्ति Uttar Pradesh में करने जा रहे हैं। और हमारे साथ लखनऊ से शैलेश अरोड़ा जुड़ गए हैं। शैलेश, जिस तरीके से उनहत्तर हजार शिक्षकों की भर्ती का जो पूरा मसला था, सालों से ये पूरी लड़ाई चल रही थी, कोर्ट के दरवाजे पर बहुत दिन तक जंग चली और तमाम अड़चनें आई, लेकिन अब आखिरी चरण में ये पूरी प्रक्रिया चल रही है। किस तरीके से कितना बड़ा तोहफा और शिक्षा में स्तर, शिक्षा में सुधार के स्तर की कितनी उम्मीद की जाए?
अवधेश, निश्चित रूप से जब ये नए शिक्षक प्रदेश को मिलेंगे, फिलहाल सड़सठ हजार आठ सौ सड़सठ शिक्षकों की सूची जारी की गई है। जब इतनी बड़ी संख्या शिक्षकों की मिलेगी इन सरकारी स्कूलों में, तो निश्चित रूप से जिन विद्यालयों में आज पांच-पांच क्लास लेने का जिम्मा एक शिक्षक पर है, वहां पर भी राहत होगी। और जब शिक्षक होंगे पर्याप्त संख्या में, तो जो बात की जाती है गुणवत्ता परक शिक्षा की, तब वो जो सपना है वो पूरा होगा विभाग का, वो सपना पूरा होगा सरकार का। तो ऐसे में अब बड़ा फैसला है, बस चार दिन का वक्त और बाकी रह गया है। छह जून वो तारीख जब काउंसलिंग खत्म हो चुकी होगी और अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दे दिए जाएंगे। प्रदेश में अगर बात करें वर्तमान सरकार में, तो इससे पहले भी एक भर्ती प्रक्रिया आई अड़सठ हजार पाँच सौ पदों की, उसमें लगभग पैंतालीस हजार शिक्षकों को नियुक्ति मिली। इसके अलावा एक भर्ती थी बारह हजार चार सौ साठ पदों की, उसमें भी कई शिक्षकों को नियुक्ति मिली। वो भर्ती पहले की थी, योगी सरकार के पहले की, लेकिन उसमें जो शिक्षक थे, जो बने अभ्यर्थी, वो इसी सरकार में बने। तो ये कह सकते हैं कि वर्तमान में जो सरकार है, करीब पचास हजार से ऊपर शिक्षक पहले ही विभाग को मिल चुके हैं और अब ये अड़सठ हजार से ज्यादा, लगभग सड़सठ हजार आठ सौ सड़सठ जो शिक्षक हैं ये और मिल जाएंगे। यानी करीब करीब इन तीन सालों में प्रदेश के जो बेसिक शिक्षा के स्कूल हैं, यहाँ पर एक लाख बीस हजार के आसपास शिक्षक हो जाएंगे। तो निश्चित रूप से इससे उन एक करोड़ अस्सी लाख छात्र छात्राओं की पढ़ाई बेहतर हो सकेगी जो निर्धन परिवारों के हैं, जो कोई रिक्शा चलाने वाले का बच्चा है तो कोई मजदूर का सपना वो भी देखता है एक अच्छी शिक्षा उसे मिले, उसे भी स्कूल में अच्छे से टीचर पढ़ाए, लेकिन अब वो सपना लगता है पूरा हो पाएगा।
जी।
और दूसरी तरफ जो हाई कट ऑफ रखी गई, उसकी तरफ से भी विभाग का ये मानना है कि जब कट ऑफ हाई थी, पासिंग मार्क्स हाई थे, तो उनको जो टीचर्स मिले हैं इस बार, क्योंकि दो परीक्षाएं पास करके टीचर आ रहे हैं, पहले इन लोगों ने टीईटी क्वालिफाई किया और उसके बाद अब इन लोगों ने शिक्षक भर्ती की परीक्षा को पास किया है।
जी बिल्कुल, तो उम्मीद की जा सकती है कि जब टैलेंटेड लोगों को लिया गया है, हाई कट ऑफ को लिया गया है, तो ऐसे उम्मीद की जानी चाहिए कि शिक्षा की गुणवत्ता बेहतर Uttar Pradesh में होगी।
तो यानी दो परीक्षाएं देने के बाद जब अभ्यर्थी।
शुक्रिया शैलेश जानकारी के लिए। अयोध्या में बनने वाले राम मंदिर की ऊंचाई और भव्यता बढ़ाने को लेकर भाजपा के पूर्व सांसद और राम जन्मभूमि न्यास के वरिष्ठ सदस्य रामविलास वेदांती ने मोर्चा खोल रखा है। मुख्यमंत्री से लेकर प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति तक को पत्र लिखने वाले रामविलास वेदांती ने आज राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के अध्यक्ष नृत्य गोपाल दास से मुलाकात की और उनसे राम मंदिर की ऊंचाई और भव्यता को बढ़ाने को लेकर विचार विमर्श किया। रामविलास वेदांती और नृत्य गोपाल दास के उत्तराधिकारी कमल नयन दास की माने तो इस बात पर ट्रस्ट के अध्यक्ष भी सहमत हैं कि राम मंदिर की ऊंचाई और भव्यता बढ़ाई जाए। इस बात पर भी सहमति बनी कि 1111 फुट पर जोर न देते हुए मंदिर का शिखर ऊंचा किया जाए और भव्यता बढ़ाई जाए।
इसके अलावा इस बात पर भी सहमति बनी कि राम जन्मभूमि कार्यशाला में तराशे गए पत्थरों से ही राम मंदिर का निर्माण होगा, क्योंकि अगले दो साल के भीतर पहली मंजिल का निर्माण कार्य पूरा हो जाएगा और राम लला को उसमें विराजमान कर दिया जाएगा। असल में ये लोग योगी आदित्यनाथ के कार्यकाल में ही इस काम को पूरा कर लेना चाहते हैं।
तो उनका कहना था कि एक सौ एक हज़ार एक सौ ग्यारह फुट का नाम मत लीजिए, लेकिन सबसे ऊंचा बनना चाहिए, ये मैं भी चाहता हूँ। और मैं संबंधित अधिकारियों से वार्ता करूँगा, आपको ही बुलाऊँगा वार्ता में, और आपका ये विषय नहीं, हमारा विषय ही है। आपने जो रखा है वो हमको बोलना चाहिए, लेकिन मैं नहीं बोल पाया, आप बोल गए, अच्छा किए। और मैं चाहता हूँ कि उसकी ऊंचाई बढ़ाई जाए। आपका ये प्रस्ताव हम स्वीकार करते हैं।
यही यहाँ पर हुआ वेदांती जी से कि महाराज जी मंदिर ऐसा होना चाहिए, दो वर्ष के अंदर भगवान रामलला अपने मंदिर में विराजमान हो जाएं। वेदांती जी भी बड़े प्रसन्न थे इस बात से और उनका यही कहना था कि भाई मंदिर ऐसा बने, ऊंचा शिखर उसका बहुत ऊंचा। हमने कहा ठीक है, ये सब प्रस्ताव रखा जाएगा। इस पर वो भी प्रसन्न थे।
और रुख करते हैं अयोध्या का, हमारे साथ ABP Ganga संवाददाता ऋषि गुप्ता जुड़ रहे हैं। ऋषि, जिस तरीके से कई दिनों से बवंडर मचा हुआ था और बात बार बार सामने आ रही थी कि मंदिर के मॉडल को लेकर संतों में ही सिर्फ फुटबल मची हुई है, अब क्या वो सारे विवाद खत्म हो गए? अब सभी सहमत हैं कि भव्य मंदिर बने, एक विशाल मंदिर बने और दो साल से पहले पहले पहला तल पूरा हो जाए।
जी जी आपको बता दें, जिस तरह से संतों में एक विवाद पैदा हो गया था राम मंदिर को लेकर के, जो भव्य मंदिर बनाने को लेकर के संतों में विवाद चल रहा था। कल यहाँ के विधायक वेद प्रकाश गुप्ता उनको ज्ञापन भी सौंपा गया था, जो कि वो क्या कहते हैं, रामविलास वेदांती जो है उन्होंने सौंपा था ज्ञापन।
जी
उनकी मांग थी कि जो राम मंदिर है वो भव्य बनाया जाए और, और उसकी ऊंचाई है जो काफ़ी ऊंची हो, जिसको लेकर के आज उन्होंने नित्य गोपाल दास से मुलाकात की है और उन्होंने नित्य गोपाल दास ने उनको आश्वासन दिया है कि जो मंदिर बनेगा भव्य बनेगा और ऊंचा बनेगा, जिसको लेकर के रामविलास वेदांती भी उनसे संतुष्ट हुए और उन्होंने कहा कि जब हमारी बात हुई ट्रस्ट के अध्यक्ष नित्य गोपाल दास, उन्होंने साफ तौर पे कह दिया कि जो राम मंदिर बनेगा वो बिल्कुल भव्य और सुंदर बनेगा।
शुक्रिया ऋषि जुड़ने के लिए, बातचीत करने के लिए। तो अयोध्या में जिस तरीके की तस्वीर बनी, अब सभी जो संत महंत है वो एकमत है। प्रतापगढ़ का रुख करते हैं। प्रतापगढ़ में कल हुए अंबिका पटेल हत्याकांड में पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। पुलिस ने इस मामले में एक्शन लेते हुए पांच आरोपियों की गिरफ्तारी कर ली है। ऐसा दावा है कि इश्कबाजी के चक्कर में युवक अंबिका पटेल के हाथ पैर बांधे गए, उसे जिंदा जला दिया गया। बाद में पुलिस जब मौके पर पहुंची तो गुस्साए ग्रामीणों ने पथराव कर दिया और थाने की दो गाड़ियों और एक बाइक में आग लगा दी। तो इलाहाबाद रेंज की अगर बात करें तो चुनौती बनी हुई है, कानून व्यवस्था के सामने एक बड़ा संकट है। हालांकि इस मामले में पांच आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है।
और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए रुख करेंगे प्रयागराज से संवाददाता मोहम्मद मोइन हमारे साथ जुड़ रहे हैं। और मोइन, जिस तरीके से पूरी घटना हुई कि युवक की हत्या हुई और पुलिस को भी बख्शा नहीं गया, पुलिस की गाड़ी को भी नहीं बख्शा गया, इससे समझना मुश्किल नहीं कि प्रयागराज रेंज में अपराधियों के हौसले कितने बुलंद हैं। आप प्रयागराज की बात कर लीजिए, प्रतापगढ़ की बात कर लीजिए, हालत खस्ता हो गई कानून व्यवस्था की।
जी बिल्कुल, अगर बात करें तो लॉकडाउन में जहां हमने देखा कि पूरे प्रदेश में और पूरे देश में कानून व्यवस्था काफ़ी सुधरी हुई थी, क्राइम का ग्राफ काफ़ी नीचे आ गया था, वहीं अगर प्रयागराज रेंज की हम बात करें तो यहाँ खासकर दो ज़िलों में, प्रयागराज और प्रतापगढ़ में क्राइम का ग्राफ काफ़ी तेज़ी से बढ़ा। अगर हम कल की घटना की बात कर लें तो ये सीधे सीधे इश्कबाजी का मामला है, इश्क का चक्कर है, पहले प्यार हुआ फिर तकरार हुआ, लड़की पक्ष की तरफ से एफआईआर दर्ज कराई गई, जो आरोप जिस कल मौत के घाट युवक उतारा गया, इसको जेल तक जाना पड़ा, लेकिन उसके बावजूद मामला लगातार बिगड़ता रहा और कल उसको जिंदा जला देने की घटना हुई।
जी।
इस मामले में जब पुलिस वहां पर पहुंची तो गांव वालों का गुस्सा फूट पड़ा। उन्होंने पहले पुलिस पर पथराव किया, पुलिस की गाड़ियां तोड़ दी और उसके बाद पुलिस की दो वैन में और एक बाइक में आग लगा दी गई। तो दो घटनाएं हुई। रात को बड़े अधिकारी प्रयागराज से मौके पर पहुंचे, उन्होंने डैमेज कंट्रोल किया तो दो एफआईआर इस मामले में हुई।
जी।
युवक की हत्या के मामले में दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है, ये दोनों नामजद आरोपी थे। जबकि जो हिंसा हुई थी, जो पथराव और आगजनी हुई है, उसमें 11 लोगों की पहचान अब तक कर ली गई है और 11 में से 5 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। जिस युवक को कल मौत के घाट उतारा गया, अब से कुछ देर पहले प्रतापगढ़ के जिला अस्पताल में उसके शव का पोस्टमार्टम कर लिया गया है और अब अंतिम संस्कार शहर में ही कराए जाने की तैयारी की जा रही है। अफसरान ये नहीं चाहते कि शव गांव में पहुंचे तो फिर से लोगों की नाराजगी बढ़े, फिर से लोगों में गुस्सा बढ़े, इसलिए उसके परिवार वालों को इस बात के लिए तैयार कराया जा रहा है कि शव का अंतिम संस्कार जो सई नदी का घाट है वहीं पर करा दिया जाए।
जी।
तो पूरे गांव को जो है वो छावनी में तब्दील कर दिया गया है, पुलिस की तैनाती की गई है, पीएसी की तैनाती की गई है, जो बड़े अधिकारी हैं खुद लगातार मॉनिटरिंग कर रहे हैं और कोशिश ये की जा रही है कि हालात अब धीरे-धीरे जल्द से जल्द सामान्य हो और फिर से कोई घटना वहां पर न घटने पाए।
जी। बिल्कुल, घटना ना घटे और जवाब जवाबदेही तो कम से कम किसी की तय हो, ये भी उम्मीद की जानी चाहिए जब हालात इतने विकट हो। शुक्रिया आपका जानकारी देने के लिए। और आगे बढ़ते हैं, लॉकडाउन के बाद देश अब अनलॉक होने लगा है। कल से अनलॉक वन की शुरुआत भी हो चुकी है, लेकिन दिल्ली से UP आने के लिए नोएडा और गाजियाबाद बॉर्डर पर एंट्री नहीं मिलने से जाम की समस्या हर रोज बन रही है। आज भी सुबह से ही बॉर्डर पर लंबा जाम लगा रहा, सिर्फ पास वालों को ही बॉर्डर पार करने की अनुमति मिल रही है। तो देखिए दो तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं। नोएडा बॉर्डर पर आज भी भीषण जाम लगा। कल मुख्यमंत्री ने ABP Ganga की खबर का संज्ञान लिया था, आदेश दिए थे तो जाम खुल गया था, लेकिन वो आदेश कल ही तक लागू हो पाया। आज फिर से देखिए क्या हालत बनी नोएडा में। और दूसरी तस्वीर, गाजियाबाद बॉर्डर पर भी जबरदस्त जाम लगा। यहां पर भी हालात विकट रहे और लोगों को भारी परेशानी झेलनी पड़ी। तो आप देख रहे हैं बॉर्डर की तस्वीरें, नोएडा बॉर्डर और गाजियाबाद बॉर्डर। और अब एक अनोखी खबर, UP के कुछ जिलों में इन दिनों अपने अपने सांसदों की खोज चल रही है। ऐसा इसलिए क्योंकि उनके सांसद गुमशुदा हो गए हैं, लिहाजा पोस्टर छपवाकर उन्हें ढूंढने की कोशिश की जा रही है। आपको ऐसे ही दो तस्वीरें दिखाते हैं। पहली तस्वीर है केंद्रीय मंत्री और अमेठी से सांसद स्मृति ईरानी की, जिनके खिलाफ लापता सांसद से सवाल नाम से पोस्टर जारी हो गया है। जबकि दूसरी तस्वीर में बिजनौर लोकसभा सीट से बसपा सांसद मलूक नागर के खिलाफ तस्वीर लगा दी गई है और कुछ अज्ञात लोगों ने गुमशुदा की तलाश में मलूक नागर के खिलाफ दीवारों पर पोस्टर चस्पा कर दिए गए हैं। सवाल पूछा जा रहा है कि कोरोना काल में जब जनता परेशान है, त्रस्त है, तब आखिर ये सांसद कहाँ हैं और अब इनके खिलाफ पोस्टर लगा दिया गया है। और यहां पर वक्त एक छोटे से ब्रेक का है, फौरन हाजिर होंगे।